Hello and welcome in VK classes. आज हम डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में सेंटेंस को चेंज होने पर प्रोनाउन में होने वाले परिवर्तन को पढ़ेंगे। प्रोनाउन के डिफिनेशन पढ़ेंगे। प्रोनाउन क्या है, इसकी डिफिनेशन क्या है, कौन-कौन से प्रोनाउन होते हैं और इन प्रोनाउन को जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो इसमें किस प्रकार से परिवर्तन होता है, इसके विषय में हम पढ़ेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बच्चों को सारे नियम आते हैं, लेकिन जब डायरेक्ट स्पीच से इनडायरेक्ट स्पीच में प्रोनाउन को चेंज करना होता है तो बहुत सारी गलतियां करते हैं और जिसके कारण एग्ज़ाम में उनके नंबर कट जाते हैं। आपके एग्ज़ाम में अच्छे नंबर आए, आपके डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते समय किसी प्रकार की कोई गलती ना हो, इसके लिए सबसे इम्पोर्टेंट नियम आपको ये ध्यान रखना होगा कि प्रोनाउन में किस प्रकार से कैसे परिवर्तन होते हैं। He she it they, he she it they, I we you, ये प्रोनाउन होते हैं, ये प्रोनाउन होते हैं और इसमें हम पढ़ेंगे कि प्रोनाउन में कैसे परिवर्तन होता है। उससे पहले हम ये पढ़ेंगे प्रोनाउन क्या है, प्रोनाउन की डिफिनेशन। प्रोनाउन, नाउन मतलब होता है संज्ञा और प्रोनाउन लिखा है तो नाउन मतलब संज्ञा और प्रो मतलब स्थान पर, तो जो नाउन के स्थान पर आता है वो क्या होता है, प्रोनाउन होता है। जैसे राम के लिए हम ही लगाते हैं, सीता के लिए सी लगाते हैं, टेबल के लिए इट लगाते हैं, तो ये ही सी इट दे ये क्या होते, प्रोनाउन होते हैं। और इनको जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो प्रायः student क्या करते हैं, बहुत मिस्टेक करते हैं। ये दो नंबर का एग्ज़ाम में आता है, इंपॉर्टेंट भी होता है। आपको ऐसे ही पता है कि ग्रामर में चार लेसन होते हैं, पहला डायरेक्ट इनडायरेक्ट है, दूसरा सिंथेसिस है, तीसरा ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ सेंटेंस है और चौथा सिंटेक्स है। ये चार लेसन है और इसमें डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम क्लास सिक्स सेवन एट्थ से पढ़ते हुए आ रहे हैं, फिर भी हम मिस्टेक करते हैं। और मिस्टेक हमसे होता कहाँ है, केवल प्रोनाउन के चेंज करने पर ही हम क्या करते हैं, मिस्टेक कर देते हैं। जैसे यहाँ पे अब प्रोनाउन है क्या, इसको हम पढ़ते इस, इस सेंटेंस के माध्यम से समझते हैं। विकास इज़ इंटेलिजेंट, विकास बुद्धिमान है। He studies in class eighth, वह क्लास एट्थ में स्टडी करता है। तो आप देखिए पहले तो विकास लिखा हुआ है लेकिन नीचे ही लिखा हुआ है, तो विकास कई बार नहीं लिखा जा सकता है। विकास की जगह पे हमने क्या किया, ही को यूज़ किया, तो ही क्या है, प्रोनाउन है। तो नाउन के प्रोनाउन क्या होता है, संज्ञा के स्थान पे आता है, यानी नाउन के स्थान पर कौन आता है? प्रोनाउन आता है, इसीलिए इसे प्रोनाउन कहते हैं। तो ये क्लियर हो गया कि प्रोनाउन क्या होता है। प्रोनाउन की डेफिनेशन आपको क्लियर हो गई होगी। प्रोनाउन क्या होता है? जो नाउन के प्लेस पर आए, नाउन के स्थान पे जो आता है वो प्रोनाउन होता है। अब यहाँ बात करें he, she, it, they, I, we, you, ये क्या होते हैं? प्रोनाउन होते हैं। अब हमको इस वीडियो में यही पढ़ना है कि जब हम he, she, it, they, I, we, you को चेंज करेंगे तो कैसे उसमें चेंजेस आएंगे, कौन सा नियम हम लगाएंगे और किस प्रकार से वाक्य को हम चेंज करेंगे। आई वी फर्स्ट पर्सन होता है, you second person, he, she, it, they, he, she, it, they ये थर्ड पर्सन होता है। अब हमको यही पढ़ना है कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में जब चेंज करते हैं तो फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में कौन-कौन से परिवर्तन होते हैं। आई वी क्या होगा? फर्स्ट पर्सन, ये आप ध्यान रखना। यू क्या होगा? सेकंड पर्सन होगा। और ही, शी, it, दे ये क्या है? थर्ड पर्सन है। अगर किसी का नाम लिखा हो तो उसको भी हम थर्ड पर्सन मानते हैं। अब हम एक नियम यहाँ पे लिखा हुआ है उसको पढ़ेंगे। One two three S O N son. One मतलब क्या हुआ? फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन मतलब आई वी। और टू मतलब क्या हुआ? You, second person. और थ्री जो लिखा है उसका मतलब क्या हुआ? He, she, it, they, third person होता है। थ्री मतलब थर्ड पर्सन। तो ये नियम आप पढ़ोगे तो ये नियम आपके लिए काफ़ी यूजफुल होगा जब आप डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करोगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ क्या है कि one two three S O N son. देखिए one two three S O N son लिखा है। वन, वन का मतलब हुआ I we first person, two का मतलब you second person और थ्री का मतलब ही सी it दे, ये क्या हुआ? थर्ड पर्सन। अब हम आज जो आज के वीडियो में जो पढ़ेंगे वो ये पढ़ेंगे कि ये प्रोनाउन जो हैं इनको जब हम डायरेक्ट सेंटेंस से इनडायरेक्ट सेंटेंस में चेंज करते हैं तो इसमें कौन-कौन से परिवर्तन होते हैं। तो आई वी किसके अनुसार बदलता है? सब्जेक्ट के अनुसार। एस मतलब सब्जेक्ट। You किसके हिसाब से बदलता है? ओ, ओ मतलब ऑब्जेक्ट के अनुसार। और ही सी it दे किसके अनुसार बदलता है, चेंज होता है? एन, एन मतलब नो चेंज। तो एन का मतलब आप समझ गए नो चेंज, ओ का मतलब ऑब्जेक्ट, एस का मतलब सब्जेक्ट। तो one two three S O N son, ये नियम आपको समझ में आ रहा होगा। अब हम जब एक्सरसाइज करेंगे, जब हम सेंटेंस को चेंज करेंगे तो ये नियम बिल्कुल हमको क्लियर हो जाएगा। हम इसमें सबसे पहले जो चेंज करेंगे वो ही सी it they को चेंज करेंगे। और ही सी it they को जब चेंज करते हैं तो उसमें लिखा है एन एन मतलब नो चेंज, उसमें कहीं भी कोई भी परिवर्तन नहीं होता। तो एक नियम अभी आप देख लीजिए कि ही सी it they अगर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है डायरेक्ट स्पीच में, तो जब हम उसको इनडायरेक्ट में चेंज करते हैं तो ही सी it they इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता।
Now see the sentence. अब हम सेंटेंस को देखते हैं कैसे इसमें चेंज होता है। Vikas said comma inverted comma he plays football. Vikas said he plays football. अब जब इसको हम चेंज करेंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में तो विकास का विकास होगा, सेड का सेड होगा, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा that होगा, क्योंकि यह असर्टिव सेंटेंस है। अब हमें जो आज का नियम पढ़ना है कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर ही हो, इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ही है ना, ही प्लेस फुटबॉल, तो ही को हमने क्या किया, जब इनडायरेक्ट में चेंज किया तो ही का हम क्या लिखेंगे, ही। इन्वर्टेड कॉमा के अंदर ही होता है तो उसमें परिवर्तन नहीं होता, उसमें कोई भी चेंज नहीं होता, ही का ही लिख दिया। प्लेस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म है उसका प्लेड हो गया और फुटबॉल का football. Do now see the second sentence. He said they are making a noise. He said उसने कहा, they are making a noise. अब हम सेंटेंस को जब चेंज करेंगे, ही का ही हो गया, सेड का सेड हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा that हो जाएगा। उसके बाद दे को जब हम चेंज करेंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में तो दे में कोई भी चेंज नहीं होता, दे का दे हो जाता है। यही नियम अभी हमने पढ़ा कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर ही हो, सी हो, इट हो, दे हो या किसी का नाम लिखा हो तो उसमें कोई भी चेंज नहीं होता। They are making a noise का हो जाएगा they were making a noise.
Now see the second sentence. You said she has completed her work. ये डायरेक्ट में है, असर्टिव सेंटेंस है। जब इसको इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे तो you said का you said हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा के लिए दैट हो गया। अब she had completed her work होगा। She had completed her work क्यों होगा? क्योंकि वहाँ पे लिखा है she has completed the her work.
तो आपने देखा कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर सी हैज़ लिखा था तो सी में कोई भी चेंज नहीं हुआ, सी को सी लिख दिया गया। इनडायरेक्ट में हैज़ को हैड में चेंज करते हैड हो गया और कंप्लीटेड का कंप्लीटेड हो गया। हर वर्क इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर हर लिखा हो, हिज लिखा हो, देम लिखा हो, दियर लिखा हो, T H E I R, तो उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता।
अब हमने अभी तक क्या पढ़ा कि इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर ही लिखा हो, सी लिखा हो, इट लिखा हो, दे लिखा हो, तो डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते समय उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता। ही लिखा है, ही आप इनडायरेक्ट में लिख दीजिए। सी लिखा है इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, सी लिख दीजिए। इट लिखा है, इट लिख दीजिए इनडायरेक्ट बनाते समय। दे लिखा है, उसको दे लिख दीजिए। इसमें कोई भी चेंज नहीं होगा।
अब हम ये पढ़ेंगे सब्जेक्ट क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है। इस सेंटेंस को देखिए और सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट किसे कहते हैं समझने की कोशिश करिए। He said to me, he said to me है तो इसमें ही क्या है, सब्जेक्ट है। यानी सेड टू के पहले जो लिखा होता है वो सब्जेक्ट होता है और सेड टू के बाद जो लिखा होता है वो ऑब्जेक्ट होता है। तो यहाँ पे ही क्या है, सब्जेक्ट है और मी क्या है, ऑब्जेक्ट है। सेड टू के पहले सब्जेक्ट होता है।
अभी आपने एक नियम पढ़ा था एस ओ एन सन, तो इसमें एस लिखा था, एस का मतलब होता है सब्जेक्ट और ओ का मतलब होता है ऑब्जेक्ट, एन का मतलब होता है नो चेंज। तो अब हमें चेंज करना है आई, वी और यू को। Now see the sentence. अब हम चेंज करना सीखेंगे कि आई को कैसे चेंज करते हैं। यहाँ पे सेंटेंस है she said I shall see my letter. अब यहाँ पे हमको सी सेड का सी सेड हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का दैट हो गया। ये पहले भी वीडियो में हमने आपको बताया है असर्टिव सेंटेंस को कैसे चेंज करते हैं। अगर आपने ना देखा हो वीडियो को तो देख लीजिए। तो सी सेड that हो गया। उसके बाद अब हमको आई को चेंज करना है। आई चेंज किसके अनुसार होता है? सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या होता है? जो सेड या सेड टू के पहले लिखा हो। तो सेड के पहले क्या लिखा है? सी। अब हमको आई चेंज करना है तो आई का क्या हो जाएगा? सी। सेल का क्या हो जाएगा? शुड. और सी का सी, माई लेटर का हर लेटर हो जाएगा। माई का हर क्यों हुआ? जब आई चेंज होगा सी के अनुसार तो माई भी चेंज होगा सी के अनुसार। और आप चार्ट देख सकते हो कि सी हर हर होता है, आई मी माई होता है। तो माई को चेंज करना है तो क्या लिखा हुआ है? हर। माई के ऊपर चार्ट जो बना है वो हर का बनेगा और फिर इसका हर हो जाएगा, लेटर का लेटर। तो इस प्रकार से आई को चेंज करते हैं हम। आई किसके अनुसार चेंज होगा? सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट क्या है? जो सेड और सेड टू के पहले होगा। तो आई का यहाँ पे क्या हो गया? सी। तो जब भी एग्ज़ाम में आपको चेंज करने के लिए आए ऐसा सेंटेंस जिसमें आपको आई को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करना हो, तो आप सेड और सेड टू के पहले देखना क्या लिखा है। जो भी लिखा हो आप उसको लिख दीजिए बस। अगर यहाँ पे सी लिखा है तो सी लिख दो, अगर ही लिखा है तो आई के लिए ही लिख दो। जैसे अभी हमने लिखा है आई के लिए सी, क्योंकि आई चेंज किसके अनुसार होगा? और सब्जेक्ट के अनुसार होगा, और सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है? सी।
अब हम दूसरे सेंटेंस को देखते हैं कि दूसरा सेंटेंस हम कैसे चेंज करेंगे डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में। They said we shall help friends. तो they said का they said हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का दैट हो गया। अब देखिए वी को चेंज करना है, जब आई चेंज होगा सब्जेक्ट के अनुसार तो वी भी चेंज होगा सब्जेक्ट के अनुसार। तो वी का क्या होगा, दे होगा। क्यों? सब्जेक्ट किसको कहते हैं? They said to me लिखा है तो दे क्या होता है, सब्जेक्ट, और मी क्या होता है, object. Ravi said to Shyam है तो रवि क्या है, सब्जेक्ट, और श्याम क्या है, ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे जब वी को चेंज करेंगे तो दे हो जाएगा, सेल सेल को जब चेंज करेंगे तो वुड हो जाएगा, क्योंकि दे के साथ क्या लगता है, वुड लगता है। आई और वी के साथ सेल लगता है, बाकी सबके साथ क्या लगता है, विल या वुड का प्रयोग करते हैं। तो वुड हो जाएगा, हेल्प का हेल्प हो जाएगा और फ्रेंड्स का फ्रेंड्स हो जाएगा। तो आपने इस सेंटेंस को देखा, इधर वी लिखा था और वी को हमें चेंज करना था तो दे हो गया। आपने जो पहले सेंटेंस में देखा था, पहले सेंटेंस में क्या था, आई लिखा हुआ था तो उसका हमने सी कर दिया। तो आई और वी किसके अनुसार चेंज होता है, सब्जेक्ट के अनुसार। और सब्जेक्ट बोलते किसको हैं, जो सेड और सेड टू के पहले लिखा हो वो सब्जेक्ट होता है। अब हम यू को कैसे चेंज करते हैं ये पढ़ेंगे। आई वी हो गया, अब यू को चेंज करने का नियम पढ़ते हैं। He said to you, you are a fool. He said to you, you are a fool. तो ही टोल्ड यू हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का दैट हो गया। यू को चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट किसको बोलते हैं, जो सेड टू के बाद में हो। तो सेड टू के बाद में क्या लिखा है, यू, और यू को हमें चेंज करना है, यू के अनुसार चेंज होगा और हो जाएगा यू, यू का यू होगा, आर का व होगा, अ फूल, यू व अ फूल, यू व फूल हो जाएगा। Now see the second example. अब दूसरे एग्जाम्पल को देखते हैं और यू को चेंज करने का नियम पढ़ते हैं कि यू को किस प्रकार से हम चेंज करेंगे। यू किसके अनुसार चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट क्या होता है ये हमें ध्यान देना है। He said to me you wash her face. तो ही सेड टू मी है तो ही टोल्ड मी हो गया, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा का दैट हो गया। यू को चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट के अनुसार तो यू को चेंज होगा मी के अनुसार और यू का क्या हो जाएगा, आई। वास क्रिया की फर्स्ट फॉर्म है, हो जाएगा वास्ट, और हर इन्वर्टेड कॉमा के अंदर चेंज नहीं होता इसलिए हर का हर होगा, फेस का फेस होगा। तो he said to me, he told me, comma inverted comma that, he told me that, और यू का हो जाएगा I. I washed her face. Her change नहीं होगा और फेस का फेस हो जाएगा। वास क्रिया का फर्स्ट फॉर्म है तो इसको जब हम चेंज करेंगे तो क्रिया के सेकेंड फॉर्म में चेंज होगा और इसका हो जाएगा वॉश्ड। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि you change होता है ऑब्जेक्ट के अनुसार और ऑब्जेक्ट क्या होता है जो सेड टू के बाद लिखा हो।
तो इस वीडियो में हमने पढ़ा कि आई वी सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होता है और सब्जेक्ट किसको कहते हैं, जो सेड और सेड टू के पहले लिखा हो। यू चेंज होता है ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं, जो सेड टू के बाद में हो वो ऑब्जेक्ट होता है। यू उसी के अनुसार चेंज होता है। और इन्वर्टेड कॉमा के अंदर अगर ही लिखा है, सी लिखा है, इट लिखा है, दे लिखा है, हिम लिखा है, हर लिखा है, देम लिखा है, तो वो चेंज नहीं होता। तो आज हमने आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल बताया है कि प्रोनाउन में किस प्रकार से परिवर्तन होता है। यही बहुत डिफ़िकल्ट बच्चों को लगता है, प्रायः इसी में बच्चे बहुत ज़्यादा गलती करते हैं। आप वीडियो को कई बार देखिए, जो स्पीच का वीडियो मैंने बनाया है उसको भी कई बार देखिए और उसके बाद एक्सरसाइज सॉल्व करिए। ज़्यादा अच्छे से अच्छे नंबर लाने के लिए अनसॉल्व्ड करिए। अनसॉल्व्ड की बुक आती है, उसमें कई साल के पेपर दिए हुए होते हैं, उसको आप सॉल्व करिए। जब इन चीज़ों को आप करेंगे, कई बार प्रैक्टिस करेंगे तो सारे नियम आपको याद हो जाएंगे और प्रोनाउन में परिवर्तन या वर्ब में परिवर्तन या हेल्पिंग वर्ब में परिवर्तन, जो भी नियम हैं वो आपको लर्न हो जाएंगे और प्रैक्टिस के द्वारा आप कठिन से कठिन एक्सरसाइज को कर लोगे। आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। Like and subscribe the channel. Take care.